दोस्तों, आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ four in one home theatre का सबसे अच्छा किट, जो कि किसी भी फोर इन वन और five in one home theatre के अंदर आप लगा सकते हो। इवन अगर आपके पास two in one home theatre है, उसके अंदर भी ये लगा सकते हो। और मैं इसी बोर्ड को क्यों लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए, ये मैं आज के इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा और आपको मार्केट से कहाँ कहाँ से मिल सकती है, बहुत ही कम कीमत के अंदर आपको सारे जानकारी इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। सबसे पहले हम बिल्ड क्वालिटी और इसके अंदर जो कंपोनेंट्स लगे हुए हैं उसके बारे में बात करेंगे और आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि इसका परफॉर्मेंस कैसा देखने को मिलेंगे। उसके साथ ही साथ आपको इस बोर्ड को टेस्ट करके भी दिखाऊंगा। हमने एक Home theater के अंदर या स्पीकर्स के साथ कनेक्शन करके आपको दिखाऊंगा कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। सबसे पहले आप देख लीजिए कि जो हमारे पास टू इन और Home theater होते हैं, उस Home theater के अंदर जो किट लगे होते हैं वो इतना बड़ा किट नहीं होता है, वो छोटा सा किट होती है। उसके अंदर भी बीस तीस आईसी लगे होते हैं, लेकिन उसके अंदर तीन बीस तीस आईसी लगे होते हैं। लेकिन आप यहाँ पे देखिए चार बीस तीस आईसी लगे हुए हैं, जिसके वजह से हमें इसके अंदर बहुत ही जबरदस्त बेस देखने को मिलता है। मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो कि टू इन और Home theater के अंदर लगे होते हैं, ये हमारा बीस तीस आईसी वाला किट, जिसके अंदर यहाँ पे तीन आईसी लगे हुए हैं। तो इसके मुकाबले डबल आपको परफॉर्मेंस और साउंड क्वालिटी अच्छा देखने को मिलेंगे। कई बार ऐसा भी होता है कि हमारे लाइन पे ज़्यादा वोल्टेज नहीं होता है या जो ट्रांसफार्मर होता है वो अच्छे क्वालिटी का नहीं होता है, तो क्या होता है कि इस टाइप का मदरबोर्ड के अंदर Home theater के अंदर लगाने के बाद उसका साउंड क्वालिटी हमें अच्छा देखने को नहीं मिलता है, ओरिजिनल जैसा देखने को नहीं मिलता है। लेकिन अगर आप ये वाला Home theater kit के अंदर लगा दोगे जो कि चार आईसी वाला है, तो आपको बहुत ही अच्छे से देखने को मिलेंगे इसका आउटपुट और साउंड क्वालिटी। तो इसके अंदर आप देखिए दो कैपेसिटर लगाया गया है जो कि 3300 माइक्रोफैराड एंड 35 वोल्ट का है। इसका मतलब ये हुआ कि इसके अंदर आप 12 0 12 ट्रांसफार्मर लगा सकते हो। उसके साथ ही साथ यहाँ पे जो कनेक्शन करने के लिए वायर पहले से ही लगा हुआ है, इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो मैं आप लोगों को क्या बताया कि इसके अंदर देखिए जो कंपोनेंट्स की एयर पर देखिए यहाँ पे जो भी कंपोनेंट्स लगा हुआ है उससे कहीं गुना ज़्यादा यहाँ पे कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, जिसके वजह से हमें इस टाइप का किट के अंदर है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आउटपुट साउंड देखने को मिलता है। तो अब बात कर लेते हैं कि इसका जो सारे वायर्स दिया हुआ है तो कौन सा वायर कहाँ पे लगेंगे। ये बहुत ही दिक्कत की बात हो जाती है जब मार्केट से ये वाला कोई Home theater kit लेकर आते हैं तो उसके अंदर लिखा भी नहीं होता है और कनेक्टर भी दिया नहीं रहता है, तो इसीलिए इसको कनेक्शन करने में बहुत ही दिक्कत हो जाती है। लेकिन अगर आप अपने घर बैठे Home theater को अच्छे से रिपेयर करना चाहते हो और अपने Home theater के अंदर से बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी का साउंड आप प्राप्त करना चाहते हो तो इसका कनेक्शन भी आप देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे देखिए तीन वायर निकल के रखा है जो कि यहाँ पे लगा हुआ है और यहाँ पे एक एक कनेक्टर लगाने का जगह भी दिया गया है। तो ये हमारा इनपुट के लिए हो जाती है। जो हमारा राइट एंड लेफ्ट और ग्राउंड तीन कनेक्शन होता है वो यहाँ पे लगेगा। और अगर आप वॉल्यूम लगाना चाहते हो तो इसी वायर के जरिए और यहाँ पर ही आप जो है वॉल्यूम लगा सकते हो। और वॉल्यूम लगाने के जो तरीका है दोस्तों, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इसके अंदर वॉल्यूम कैसे लगाया जाता है, इवन किसी भी साउंड सिस्टम के अंदर वॉल्यूम कैसे लगाया जाता है, ये भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो ये हो गया हमारा इनपुट ऑडियो कनेक्शन के लिए ये वाला हो गया।
उसके बाद हम पीछे की साइड देखेंगे, ये वाला एक देखिए अलग से कलर का वायर देख रहे होंगे, ये वायर हमारा हो जाएंगे फाइव वोल्ट के लिए। कई बार ऐसा भी होता है किसी किसी Home Theater के अंदर फाइव वोल्ट का एक ऑडियो किट लगे होते हैं कुछ इस टाइप का, तो इसको चलाने के लिए हमें फाइव वोल्ट की जरूरत पड़ती है। तो उस फाइव वोल्ट देने के लिए एक वायर यहाँ पे आउटपुट के लिए दिया गया है और यहाँ पे एक सेवन एट जीरो फाइव का एक वोल्टेज रेगुलेटर भी दिया गया है फाइव वोल्ट आउटपुट के लिए, जो कि काफी अच्छा है। अगर आपके Home Theater के अंदर ब्लूटूथ वाला सिस्टम नहीं है तो इस किट को लगा के बहुत ही आसानी से छोटा सा जो मिनी ब्लूटूथ किट आते हैं उसको लगा के आप अपने Home Theater को ब्लूटूथ में कन्वर्ट कर, कर सकते हो बहुत ही कम कीमत के अंदर। तो ये हमारा दो कनेक्शन हो चुका है। अब तीसरा यहाँ पे देखिए ये जो कनेक्शन है ये हमारा एसी सप्लाई इनपुट के लिए। एसी का मतलब दोस्तों ये नहीं हुआ कि आप यहाँ पे दो सौ तीस वोल्ट दे दोगे, तो हमारा ये जो ट्रांसफार्मर होते हैं इस ट्रांसफार्मर के आउटपुट से हमें एसी वोल्ट देखने को मिलता है। इसीलिए मैंने कहा यहाँ पे ट्वेल्व जीरो ट्वेल्व का ट्रांसफार्मर आपको लगाना पड़ेगा, जो कि यहाँ पे देखिए ट्वेल्व जीरो ट्वेल्व। अगर आपको ये ट्रांसफार्मर आपको चाहिए, आपको मार्केट से नहीं मिलता है तो आप हमें कमेंट करके बताइए, आप लोगों के लिए ये भी मैं अवेलेबल करा दूंगा ताकि आप लोगों के ही दूसरे जगह पे ढूंढने ना पड़े। तो तीन तीसरा कनेक्शन भी हमारा हो चुका है। अब चौथा कनेक्शन यहाँ पे देखिए तीन वायर यहाँ पे दिया गया है। ये तीन वायर दोस्तों बेस को कंट्रोल करने के लिए, यानी कि अब बेस का जो वॉल्यूम होता है उस बेस वॉल्यूम के लिए यहाँ पे दिया गया है। और उसके बाद यहाँ पे दो पीला वाला जो आप वायर देख रहे होंगे, ये दो पीला वाला वायर दोस्तों बेस यानी कि जो ऊफर होते हैं, जो Home Theater के अंदर सबसे बड़े वाला स्पीकर होता है, उसको लगाने के लिए ये दो वायर हमारे को दिया गया है यहाँ पर। और ये तीन वायर यहाँ पे दिया गया है कि यहाँ पे जो स्पीकर लगाएंगे बड़े वाला ऊपर उसको कंट्रोल या उसका जो बेस को कम या ज्यादा करने के लिए ये तीन वायर हमारे इस्तेमाल होंगे। उसके बाद ये जो तीन वायर देख रहे होंगे ये दोस्तों हमारा जो एक्सटर्नल जो स्पीकर होते हैं दोस्तों उसको लगाने के लिए। अगर आप दो स्पीकर लगाना चाहते हो तो आपको एक एक करके सीरीज में लगाना पड़ेगा और एक एक करके पैरेलल में लगाना पड़ेगा। तो ये एक हो गया लेफ्ट राइट और हमारा एक हो गया ग्राउंड। तो ये जो टोटल कनेक्शन आप लोगों को बता दिया हूँ। अब आपको इसको अपने Home Theater के अंदर और स्पीकर के साथ कनेक्शन करके दिखाता हूँ कि इसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो अगर आप इसका लाइव प्रैक्टिकल कनेक्शन देखना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे जो रेड बटन दिख रहा है इसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा। इसमें क्या हुआ कि आप अच्छे से सीख पाओगे, जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स का काम होते हैं मार्केट में वो सारे आपको डिटेल में सीखने को मिलेंगे, जानने को मिलेंगे हमारे इस चैनल के द्वारा। देखिए दोस्तों इस किट को टेस्ट करने के लिए मेरे पास यहाँ पे देखिए एक ब्लूटूथ मॉड्यूल किट है। तो इसके लिए मैंने दो यहाँ पे टोटल दो जगह से वायर को निकाल के रखा हूँ। एक तो हो गया twelve volt power supply positive के लिए यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे आउटपुट होगा हमारा लेफ्ट राइट एंड ग्राउंड, यानी कि जो ऑडियो सिग्नल है यहाँ से हमारा आउटपुट होगा। तो ये जो मैंने आप लोगों को बताया कि इस किट के अंदर ये वाला जो वायर है ये इनपुट करेगा यहाँ पे ऑडियो सिग्नल को और यहाँ से आउटपुट करेगा। तो ये जो तीन वायर है दोस्तों इसके साथ लगा देना पड़ेगा, ग्राउंड वाला ग्राउंड पे और लेफ्ट राइट के जगह पे कोई भी एक के साथ लगा सकते हो यहाँ पे। तो इसको वॉल्यूम लगाने से पहले मैं इसको कनेक्शन कर देता हूँ, क्योंकि वॉल्यूम कैसे लगाया जाता है आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। उसके अगर वो वीडियो आप देख लोगे तो किसी भी साउंड सिस्टम के अंदर बहुत ही आसानी से बहुत ही कम समय के अंदर वॉल्यूम को लगा पाओगे। तो ऐसे में मैं सबसे पहले इन तीनों को कनेक्शन कर देता हूँ, ग्राउंड, लेफ्ट और राइट का, जो कि ऑडियो आउटपुट और इनपुट का।
तो ये हो गया हमारा ऑडियो इनपुट और आउटपुट का कनेक्शन, यहाँ से आउटपुट होगा और इस एम्पलीफायर में इनपुट होगा। उसके बाद मैं ये दो वायर को 12 वोल्ट के साथ कनेक्ट करने वाला हूँ, क्योंकि हमने ये जो मॉड्यूल यहाँ पे रखा हूँ ये 12 वोल्ट का मॉड्यूल है, इसलिए मैं इसको 12 वोल्ट के साथ कनेक्ट करूँगा। अगर ये हमारा 5 वोल्ट का होता तो हम ये जो वायर है इस वायर के साथ कनेक्शन करता। और दोस्तों एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, आप लोग जो लोग हमारे इस चैनल का सब्सक्राइबर है उनके लिए मैं बोलना चाहूँगा, अगर आप हमारे ऑनलाइन स्टोर से इस मॉड्यूल और इस home theater kit को परचेस करोगे तो मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे लिख के बता दूंगा कि कौन सा ऑडियो, कौन सा स्पीकर, कौन सा ऊफर, कौन सा हमारा वॉल्यूम के लिए सब आपको लिख के मैं भेज दूंगा। एक पर्ची मैं बनाऊंगा और पर्ची बना के जब आप इसको ऑर्डर करोगे उस ऑर्डर के साथ पर्ची के साथ मैं आपको बता दूंगा और आपको भेज दूंगा, ताकि आप लोगों को इस किट को किसी भी Home theater के अंदर इंस्टॉल करने में आसानी हो जाए। ये जो बेनिफिट है दोस्तों आप लोगों को सिर्फ हमारे तरफ से ही देखने को मिलेंगे, किसी दूसरे जगह पे आपको इस टाइप का बेनिफिट्स देखने को नहीं मिलेंगे। इवन अगर आप इस बोर्ड को खरीदने के बाद जब इंस्टॉल करने जाओगे अपने किसी भी Home theater के अंदर, उस समय अगर आप कोई भी किसी भी तरीके का दिक्कत का सामना करोगे तो आप हमारे को व्हाट्सएप के जरिए कांटेक्ट कर सकते हो। मैं उस टाइम आपको गाइड करा जाएगा कि आप कैसे किसी भी Home theater के अंदर ये वाला किट को इंस्टॉल कर पाओगे। इवन ये वाला ही नहीं दोस्तों, हमारे ऑनलाइन स्टोर से जो भी आप परचेस करोगे और उस परचेस करने के बाद आप जब इसको इस्तेमाल करने जाओगे वहाँ पर अगर किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत होंगे तो आपको ज़रूर हेल्प किया जाएगा उसको इंस्टॉल या उसको सही करने के लिए। तो चलिए अब मैं इसको 12 वोल्ट के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। तो 12 वोल्ट के साथ कनेक्शन हो चुका है। आप बारी आते हैं, इसके साथ हमें ट्वेल्व जीरो ट्वेल्व का ट्रांसफार्मर लगाना है। ये जो आप ट्रांसफार्मर देख रहे होंगे टू, टू एम्पेयर का ट्वेल्व जीरो ट्वेल्व जो कि प्योर कॉपर का है, इसका आउटपुट बहुत ही ज़बरदस्त हमें देखने को मिलता है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देखिए दो रेड वाला वायर हमारे लग जाएगा ट्वेल्व और ट्वेल्व के अंदर, और बीच वाला जो ग्राउंड के साथ कनेक्शन हो जाएंगे। चलिए जल्दी से मैं इसको कनेक्शन कर देता हूँ। हमारा ट्वेल्व जीरो ट्वेल्व का पावर का सप्लाई भी कनेक्शन हो चुका है। आप बारी आते हैं इसके अंदर जो बेस है, बेस का वॉल्यूम को लगाना है, तो मैं बेस वॉल्यूम को भी लगा देता हूँ। यहाँ पर बेस का वॉल्यूम भी लग चुका है। आप बढ़िया आते हैं इसका जो ऊफर है वो ऊफर भी लगा देता हूँ। उसके बाद ये जो दो स्पीकर देख रहे होंगे, ये दो स्पीकर मैं ट्विटर में इस्तेमाल करूँगा, जो कि एक्सटर्नल स्पीकर्स होते हैं Home theater के अंदर, उसके लिए मैं इन दोनों को इस्तेमाल करूँगा। तो इसको मैं साइड में रखता हूँ। उससे पहले हमारे पास एक बड़े साइज़ का स्पीकर है, मैं उस स्पीकर को लगा देता हूँ। उसके बाद आपको इसका जो साउंड है वो साउंड सिस्टम आपको सुना के दिखाता हूँ। ये रहा हमारा दो वायर, तो यहाँ से ये निकल रही है, दोनों को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर दूँगा।
चलिए हमारा जो ऊपर है उसका भी कनेक्शन हो चुका है और लास्ट में हमारा ये दो चीज़ बच रहा है, तो इसको भी मैं जल्दी से कनेक्शन कर देता हूँ। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इनका जो दोनों है दोनों एक एक करके हम ग्राउंड के साथ पहले तो कनेक्शन करेंगे। जो ग्रीन वाला वायर है ये हमारा ग्राउंड, तो इसके लिए दोनों साइड का एक एक करके वायर हम ले लेंगे यहाँ पे, उसके बाद एक साथ जोड़ देंगे। चलिए हमारा सारे कनेक्शन हो चुका है। आप बारी आते हैं इसको टेस्ट करना। तो टेस्ट करने के लिए हम इसके अंदर पावर सप्लाई देंगे जो कि 230 वोल्ट है। उससे पहले इसके अंदर मैं ध्यान रखूंगा कि हमारा जो सारे के सारे जो कनेक्शन है वो बिल्कुल सही सलामत है। उसके बाद इसका जो साउंड क्वालिटी है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। और एक चीज़ है दोस्तों, मैंने आप लोगों को इससे क्यों लिए दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये सिर्फ मैं आप लोगों को टेस्ट करके दिखाना चाह रहा हूँ कि हमारा ये जो किट है इस किट का आउटपुट परफॉर्मेंस कैसा है और इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। जब आप इसको Home theater के अंदर आप इंस्टॉल करोगे उस समय आप जो है परमानेंटली फिक्स कर दीजिएगा। मैंने जो एक एक करके जोड़ा हूँ, आप जो है इसको परमानेंटली फिक्स कर दीजिएगा ताकि ये आपस में कहीं शॉर्ट वगैरह ना हो जाए, ये ध्यान में रखते हुए। तो अभी मैं इसके अंदर पावर देने के लिए जो हमारा ट्रांसफार्मर है उस ट्रांसफार्मर का जो पावर कॉर्ड हमने यहाँ पे लगा के रखा हूँ, उस पावर कॉर्ड को मैं डायरेक्ट लाइन पे दे रहा हूँ ये पावर कॉर्ड। और पावर कॉर्ड के अंदर आ, मतलब पावर देने के बाद ही तुरंत बाद ही हमें ये जो मॉड्यूल आप देख रहे होंगे इसके अंदर हमें लाइन देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए मैं इसको जोड़ता हूँ। ये देखिए यहाँ पे हाई लिखा आ गया है और अब मैं अपने ये ब्लूटूथ मोड में आ भी चुका है। तो अब मैं इसके अंदर अपना जो मोबाइल फ़ोन है उसको कनेक्ट करके आपको जो गाना है वो चला के आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हमारे फ़ोन के अंदर जो ब्लूटूथ है इसको ऑन करूँगा और उसके बाद यहाँ पे मैं सर्च करूँगा इसके जो भी एड्रेस होंगे ब्लूटूथ का उसको एक्सेस करने के लिए। ये देखिए कनेक्शन हो चुका है। अब मैं जाऊंगा यूट्यूब पर, उसके बाद मैं सर्च करूंगा कॉपीराइट फ्री सॉन्ग। अब चलिए एक तो देखा दोस्तों, इसका साउंड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है और ऐसा साउंड आपको किसी दूसरे four in one home theatre का जो किट होता है दोस्तों, इससे अच्छा आपको नहीं मिलेंगे। मार्केट में अमेज़न और फ्लिपकार्ट पर इसका प्राइस चलिए आपको मैं लाइव चेक करा देता हूँ कि इसका जो अमेज़न पे प्राइस कितना है। उसके बाद हमारे वेबसाइट पे कितने में आपको मिलेंगे ये भी आपको पता चल जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ फोर home theater kit, जो कि फोर जो है आप यहाँ पे देखिए इसका यहाँ पे इसके अंदर प्राइस है थ्री नाइन्टी फोर, लगभग चार सौ रुपीज़, यहाँ पे सात सौ रुपीज़, यहाँ पे छः सौ rupees. Same to same board आप यहाँ पे देखिए इसका प्राइस कितना है तीन सौ चौरानबे रुपीज़, यानी कि थ्री नाइन्टी फोर रुपीज़। लेकिन आपको जो है लगभग इससे काफ़ी कम कीमत के अंदर हमारे वेबसाइट पर मिल जाएंगे। चलिए हमारी जो वेबसाइट है वो भी आपको निकाल के दिखा देता हूँ। आपको गूगल पर जाना है और गूगल पर जाके आपको सर्च करना है Deep electronics lab shop dot in और Deep electronic lab shop dot in search करने के बाद आपको क्या यहाँ पे जाना है, ये जो आप एड्रेस देख रहे होंगे इसके ऊपर क्लिक करना है। और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ये हमारा ये वेबसाइट है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए अमेज़न पे आपको छः सौ नौ नौ सौ रुपीज़ के अंदर देखने को मिल रहा था और सेम टू सेम बोर्ड जो है आपको हमारे स्टोर पर यहाँ पे देखिए कितने में मिलेंगे, सिर्फ और सिर्फ टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ में मिल जाएंगे आपको। सिर्फ और सिर्फ टू सेवेंटी नाइन, लगभग कितने रुपीज़ कम के कम कीमत में आपको मिल रहा है, अस्सी मतलब चौदह, एक सौ चौदह रुपीज़ कम कीमत में आपको मिल रहा है, वो भी टेस्टेड वाला। अमेज़न से आपको जो भेजेंगे वो टेस्टेड होगा कि नहीं पता नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ से जो भी चीज़ भेजता हूँ, आप लोग जो भी ऑर्डर करते हो हमारे इस ऑनलाइन स्टोर के ज़रिए, तो सारे कुछ हमने टेस्ट करके ही भेजता हूँ। जो पैकिंग होता है कंपनी की तरफ से, जो पैकिंग होता है जो कि सील्ड किया रहता है, उनको हम लोग टेस्ट नहीं करता हूँ। लेकिन जो खुला होता है, जैसे कि हमारा ये बोर्ड हो गया या कोई दूसरा कोई मॉड्यूल हो गया, उसको टेस्ट करने के बाद जो है आप लोगों के पास भेजता हूँ ताकि कोई दिक्कत ना हो ख़रीदने के बाद। और ख़रीदने के बाद भी अगर कोई भी दिक्कत होती है तो भी हम लोग आपको सपोर्ट करेंगे व्हाट्सएप के ज़रिए। तो अगर आपको अपने Home theater के अंदर लगाने के लिए एक अच्छा सा बोर्ड चाहिए, वो भी कम कीमत के अंदर, तो ये इससे अच्छा आपको बोर्ड कहीं पे नहीं मिलेंगे। तो ये बोर्ड आउट ऑफ स्टॉक होने से पहले आप हमारे ऑनलाइन स्टोर पे जाइए और ऑर्डर कर दीजिए अब भी के अब भी, ताकि आप लोगों को बाद में पछताना ना पड़े। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोज़ को आगे आने वाले दिनों में देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.